लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
तुम्हारी भिखारियों जैसी शक्ल देखकर ये जरूर मालूम पड़ता है कि तुम लोग असली हवलदार नहीं हो।
अरे असली हवलदार तो हमसे भी गए गुजरे होते हैं आजाद भैया।
हाँ भैया, अबे दूध बेचने वाले को भैया, दिल लगाने वाले को सैया और जन्म देने वाले को मैया कहते हैं।
रातों को नींद नहीं आती, सांस लेना भी मुश्किल हो गया। दर्द सिर्फ छाती में नहीं पेट में भी है।
तो फिर यहाँ क्यों आए हो? ये कोई डॉक्टर की डिस्पेंसरी है क्या?
और हम कसम खाता हूँ कि जब तक आप लोगों का दुख दर्द दूर नहीं करूंगा चैन से नहीं बैठूंगा। यह हमारा वादा है डरबा डिस्ट्रिक्ट वाले का।
आज मैं उस नेता को जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
उसे मार डालने से क्या होगा आजाद? क्या हमारी तकलीफें दूर हो जाएंगी? ये जली हुई बस्ती क्या फिर से बस जाएगी? चंपा मौसी की बच्ची क्या फिर से वापस लौट आएगी?
तो मैं क्या करूं? सब कुछ जानते हुए भी हाथ पर हाथ धरे बैठा रहूं? जानते हो भगवान ने पुलिस वाले को दो हाथ क्यों दिए? क्यों सर? एक हाथ तनख्वाह लेने के लिए और दूसरा हाथ रिश्वत लेने के लिए। लेकिन मैंने सुना है कि तुम अपना दूसरा हाथ इस्तेमाल ही नहीं करते।
आपने ठीक सुना है सर, और मैं इस्तेमाल करना भी नहीं चाहता।
ये है रामलाल। <laughs> बड़ी खुशी हुई आपसे मिलके। आपके देखना, देख लीजिए।
मेरे को देखने देना।
नोट तो बिल्कुल असली लग रहे हैं, लेकिन हिसाब किताब क्या होगा?
1 लाख असली के बदले 2 लाख जाली।
अंदर तो कुछ घपला चल रहा है।
हा? फिर तो पुलिस को खबर करना चाहिए।
चल चल।
सर, ये क्या लटक रहे हैं सर?
देखता नहीं क्या? मेडल।
वो तो मैं देख ही रहा हूँ। अरे एक इंस्पेक्टर तो सारे मेडल लगाता है क्या? कमिश्नर है तू, ऊपर को पहचान लेता तो।
जब तक कोई असली पुलिस वाला नहीं मिलता हमको कोई पहचान नहीं सकता कि हम नकली पुलिस वाला है। मगर हाँ, तुम्हारी भिखारियों जैसी शक्ल देखकर ये जरूर मालूम पड़ता है कि तुम लोग असली हवलदार नहीं हो।
अरे असली हवलदार तो हमसे भी गए गुजरे होते हैं आजाद भैया। हाँ
भैया, अबे दूध बेचने वाले को भैया, दिल लगाने वाले को सैया और जन्म देने वाले को मैया कहते हैं। आज बहुत टेढ़े मेढ़े सवाल कर रहे हो, इसलिए सजा के तौर पे तुम लोग टेढ़ी मेढ़ी सीढ़ियों से जाओ और हम जाएंगे लिफ्ट में। खाली वाली।
सर। हम लोग आ गए, चलना।
हाथ हटाओ, तमीज से बात करो।
तमीज? अरे भाड़े की वर्दी पहन के असली पुलिस वालों की तरह नाटक मत कर, चल चल।
खली बली।
रुक जा।
चाबी से खोल दूं पल में दिल का ताला, आजाद आया रे, खुशियां लाया रे। उतरा उतरा चेहरा फिर से चमकाऊंगा, सारे जहां की खुशियां मैं तो लूट के लाऊंगा। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे। कहने को है झोपड़पट्टी, महलों से भी ये तो अच्छी। चांदी से भी बढ़ के लगे दिल को मेरे इसकी मिट्टी, इस मिट्टी ने प्यार दिया इसने अपनाया रे। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे। मैं ऐसा दिल वाला, मेरा हर काम निराला, नजर की चाबी से खोल दूं पल में दिल का ताला। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे।
कांटों पे मैं हंस के चला, किस्मत मेरी क्या खूब है। गम से मेरी है दोस्ती, तूफान मेरा महबूब है। आंसू लेकर खुशियां बाटी, दर्द बटाया रे, आजाद आया रे, खुशियां लाया रे। मैं ऐसा दिल वाला, मेरा हर काम निराला, नजर की चाबी से खोल दूं पल में दिल का ताला। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे। उतरा उतरा चेहरा फिर से चमकाऊंगा, सारे जहां की खुशियां मैं तो लूट के लाऊंगा। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे, आजाद आया रे, खुशियां लाया रे, आजाद आया रे, खुशियां लाया रे।
2 रुपए का बिल देना भाई, जल्दी देना भाई, 2 रुपए का बिल देना, जल्दी देना यार, जल्दी देना।
अरे भाई, सबके सब 100-100 का नोट दोगे तो इतना छुट्टा मैं कहां से लाऊंगा?
अरे आजाद भैया ने जब सबको 100-100 के नोटिस दिए हैं तो क्या करें?
क्या करें? हम उनसे ये कहें कि धंधे से वापस आओ तो सिर्फ चिल्लर लेकर आया करो।
हम अपना नुकसान करें?
बोलो ना काका।
अरे वाह आजाद भैया वाह, तुम्हारे जैसे 10-5 और पैदा हो जाएं तो भिखारियों के घरों में भी दावतें होने लगे, दावतें।
ए रूपा, किस बात की रिश्वत दे रही हो माता को?
तुम्हारी रक्षा के लिए। तुम जब जब पैसे की खातिर कोई गुनाह करते हो ना, तब तब मैं माता को भेंट चढ़ाकर प्रार्थना करती हूँ कि हे माँ, इस बार आजाद को पुलिस से बचा लेना।
<laughs> और माँ तुम्हारी प्रार्थना सुनकर मुझे बचा लेगी, है ना?
और नहीं तो क्या, माता की कृपा के कारण ही आज तक पुलिस ने तुमको नहीं पकड़ा।
<laughs>
मगर ऐसा कब तक चलेगा आजाद? एक न एक दिन तो तुम पुलिस के हाथ लगोगे ही। क्या होगा उस दिन?
अरे जो होगा देखा जाएगा, मुझे किसी बात की परवाह नहीं। अगर परवाह है तो सिर्फ अपने बस्ती वालों की खुशियों की।
लेकिन मुझे तुम्हारी परवाह है आजाद। जिस दिन तुम्हें कुछ हो गया उस दिन मैं भी जिंदा नहीं रहूंगी।
आजाद, एक बात तो मैं बिल्कुल भूल ही गई।
अब क्या हो गया भाई?
पोस्टमास्टर काका से मैं कुछ अर्जियां मांग कर लाई थी तुम्हारी नौकरी के लिए। चलो इन पर दस्तखत करो।
इन पे दस्तखत करने से मुझे नौकरी मिल जाएगी?
मिलेगी क्यों नहीं, तुम मेरे जैसे अनपढ़ थोड़ी हो, बीए पास हो। चलो इन पे दस्तखत करो।
अरे भाई मैं नौकरी, ठीक है तुम्हारी तसल्ली के लिए कर देता हूं, मगर इतना समझ लो कि नौकरियां कोई तुम्हारे मंदिर का प्रसाद नहीं जो इतनी आसानी से मिल जाएंगी।
तुम दस्तखत करो तो। तुम करो तो सही।
ए, अरे ये क्या, पुलिस की नौकरी के लिए फॉर्म भरवा रही हो?
क्यों, पुलिस वाला बनने में क्या खराबी है?
रूपा तुम सचमुच बहुत भोली हो।
<laughs>
हम मुजरिमों की तस्वीरें तो पुलिस स्टेशन की दीवारों पर लग सकती हैं, मगर हम पुलिस स्टेशन की दीवारों के अंदर काम नहीं कर सकते। पूरा पुलिस स्टेशन उल्टा हो जाएगा।
तुम चुपचाप दस्तखत करते हो कि नहीं?
ठीक है कर देता हूं, मगर मैं पुलिस वाला कभी नहीं बन सकता।
<laughs>
चलो कर दिया।
अब इस पर भी। क्या हुआ?
मैं किसी फैक्ट्री के फॉर्म पर दस्तखत नहीं करूंगा।
हमेशा फैक्ट्री का नाम लेते ही तुम्हारा चेहरा लाल पीला क्यों हो जाता है? आखिर फैक्ट्री में काम करने में हर्ज ही क्या है आजाद?
काम करने के बाद अपना हक मांगो तो खून करवा देते हैं मालिक लोग।
चल ले। अरे
मेरी बारी है, मेरी बारी है।
हाँ ठीक है। गुड मॉर्निंग भाभी।
गुड मॉर्निंग भाभी। क्या कहा भाभी?
हाँ।
बदतमीज कहीं के, एक तो गोली मारते हो और ऊपर से मुझे भाभी कहकर पुकार रहे हो।
सिर्फ तुमको ही नहीं, तुम्हारे जैसी जो भी चिकनी चिकनी गोरी गोरी खूबसूरत लड़कियां मिलती है ना, उन सबको हम भाभी कहकर ही पुकारते हैं। यह हमारे भैया का हुक्म है।
कौन है वो तुम्हारा बदतमीज भैया?
ए, जवान संभाल के बात कर, वरना भैया आएंगे तो तेरी सारी हवा निकाल देंगे।
क्या कहा?
भैया?
तुम्हें तुम्हारी गिल्ली चाहिए ना, वो मैं तुम्हें दिला कर रहूंगा।
आजाद भैया, आजाद भैया, आजाद भैया, अरे ये गुलेल छोड़ो और जल्दी से कोर्ट चलो।
कोर्ट? कोर्ट क्यों?
अरे केस मिल गया आजाद भैया, गांव से एक हरामी जमींदार आ गया है, उसको अच्छे वकील की जरूरत है और उसके पास एक बैग भी है जिसमें 1 लाख रुपया है। खाली वाली आ गए हो। <laughs> आइए सेठ जी आइए, बैग बैग बैग। वो देखिए, वो रहे मशहूर वकील कालीचरण विश्वनाथ जी। क्या है सेठ जी, जल्दी चलिए, चले जाएंगे वो, चलिए चलिए।
वकील साहब ऐसा मत कीजिए, एक आप ही तो हैं जो मुझे इस खून के इल्जाम से बचा सकते हैं।
जरूर बचा सकते हैं, लेकिन 1 लाख रुपए लूंगा।
हमें मंजूर है सर, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा।
साहब, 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 ये बड़ी दूर से आए हैं साहब, इनका केस ले लीजिए, बड़ी मेहरबानी होगी साहब।
केस क्या है?
हम अपने गांव के सबसे बड़े जमींदार हैं वकील साहब। हमारे खेत में तकरीबन 300 मजदूर कुत्ते काम करते हैं। इन कुत्तों को पिछले 10 वर्षों से हम 10 रुपए मजदूरी देते आए हैं वकील साहब। अब वो हरामजादे 12 रुपए मजदूरी चाहते हैं। अब आप ही बताइए वकील साहब, मेरी जूठन पर पलने वाले जब मुझसे बदतमीजी करें, मुझसे जबान लड़ाएं, तो क्या मुझे गुस्सा नहीं आएगा? बस मैंने अपने आदमियों से थोड़ी सी उनकी पिटाई करवा दी। और वकील साहब, मुझे क्या मालूम था कि एक मजदूर कब्र में पांव लटकाए अपनी मौत का बहाना तलाश कर रहा था। एक ही लाठी में साला मर गया। और वकील साहब, अब उन हरामजादों ने मुझ पर केस कर दिया है कि मैंने उनके एक आदमी को मार डाला। आप ही बताइए मुझे वकील साहब।
कमीने, अपनी मेहनत और खून पसीने से कमाई हुई मजदूरी मांगने वाले को तू नमक हराम कहता है? तुझे मालदार बनाकर खुद गरीबी की जिंदगी बसर करने वाले मजदूर को तू कुत्ता कहता है? काम के मुताबिक मजदूरी मांगने पर तू उनका खून करवाता है?
आजाद भैया होश में हो, क्या कर रहे हो?
हाँ, ऐसा पूछेगा सरकारी वकील।
ओ,
तो जानते हो मैं क्या जवाब दूंगा?
क्या?
मैं फौरन दफा 420 उठाकर यहां रख दूंगा।
दफा 420?
हाँ, 420। फिर सरकारी वकील क्या करेगा मालूम?
क्या?
वो दफा 840 उठाकर यहां रख देगा। अगर उसने ऐसा किया तो मैं भी खामोश नहीं रहूंगा। मैं दफा AK-47 उठा लूंगा।
AK-47? ये तो किसी बंदूक का नाम है ना?
बेवकूफी मत करो, वकील साहब नाराज हो जाएंगे।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आज नहीं कल ये समझ जाएंगे। तो फिर वो सरकारी वकील क्या करेगा? वो दफा 2 और 2 5 लगा देगा, लेकिन मैं नहले पे धैला लगा दूंगा। वो ताला लगाएगा, मैं मीसा लगा दूंगा। वो अंदर करेगा, मैं बाहर कर दूंगा। और इस अंदर बाहर के खेल में आखिर में दफा 9 2 11 उठाकर उनके मुंह पर दे मारूंगा <laughs> और आपको केस से छुटकारा मिल जाएगा। You will win the case. आपका बैग।
सर, जज साहब ने आपको सलाह मशवरा के लिए अंदर बुलाया है।
जज साहब।
ओए, क्या आदमी है, यानी जज साहब भी उससे मशवरा करते हैं। <laughs> टैक्सी, टैक्सी, ये टैक्सी वाला भी बगैर किराया लिए चला गया। ये अचानक बैग भारी कैसे हो गया?
आजाद भैया, आजाद भैया, इन 1 लाख रुपए में से हम सबको एक एक स्कूटर दिला दो ना।
हाँ, चुप है, तू स्कूटर की बात कर रहा है? हमारे आजाद भैया तो हमारे लिए मारुति कार लेंगे।
चुप।
हमारी मांगे, हमारी मांगे, हमारी मांगे। क्या इन मालिकों के दिल कभी नहीं पिघलेंगे? हम इनकी दौलत में हिस्सा नहीं मांगते, इनके ऐशो आराम में हिस्सा नहीं मांगते। हम तो सिर्फ अपने बच्चों के लिए आधी रोटी मांगते हैं। हम मालिकों से हाथ जोड़कर विनती करते हैं, हमारी मांगे पूरी कर दीजिए। अगर ये हड़ताल 2 दिन और चली तो भूख से तड़पते ये बच्चे बेमौत मर जाएंगे। मजदूर यूनियन, मजदूर यूनियन, मजदूर यूनियन, मजदूर यूनियन, मजदूर यूनियन।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? इतनी मेहनत से पैसे कमाया, रास्ते में फेंक दिए।
1 लाख रुपया कोई चंदे में देता है क्या?
वो तुम्हारे रिश्तेदार लगते हैं क्या? अरे भाई, हम लोग कब से बकबक कर रहे हैं, तुम कुछ तो जवाब दो।
अरे बोलो ना।
तू पैदा कहाँ हुआ था?
क्यों?
अरे कहाँ पैदा हुआ था बोलना।
म्युनिसिपालिटी के अस्पताल में।
और तू?
मैं तो अस्पताल जाते टाइम रिक्शे में टपक गया था।
और तू?
मैं तो घर में ही पैदा हुआ था।
तू?
मैं सिनेमा थिएटर के अंदर।
तुम जानते हो मैं कहाँ पैदा हुआ था?
अस्पताल में। रिक्शा के अंदर।
घर में? सिनेमा थिएटर में?
नहीं, जेल में।
जेल में?
आज दिन में जो तुम लोगों ने हड़ताल देखी थी, ऐसी एक भूख हड़ताल बरसों पहले भी हुई थी। वो मेरे बाबूजी ने की थी।
साथियों, हम ये हड़ताल मालिक को परेशान करने के लिए नहीं कर रहे हैं।
उस हड़ताल में मैंने भी हिस्सा लिया था, अपने माँ के पेट में।
हड़ताल का हमें कोई शौक नहीं। हड़ताल से मालिक का सिर्फ काम बंद होता है। हमारे तो घरों में चूल्हा जलना बंद हो जाता है। हमारे छोटे छोटे बच्चे रोटी के लिए तरस जाते हैं। मगर क्या करें, मजबूरी की हद पर ही हमें हड़ताल का सहारा लेना पड़ता है। हमें शिकायत इस बात की नहीं है कि मालिक ऐशो आराम की जिंदगी जी रहा है, और हमें शिकायत है तो सिर्फ इस बात की कि हमारे पास जीने के लिए बुनियादी सहूलतें भी नहीं हैं।
मालिक आ रहे।
मजदूर यूनियन इंकलाब।
अच्छी खासी चलती हुई फैक्ट्री बंद करवा दी सत्यप्रकाश ने। हर रोज लाखों का नुकसान हो रहा है मेरा। अगर 10-15 दिन यूं ही हड़ताल चलती रही मेरा तो दीवार निकल जाएगा। समझ में नहीं आता मिश्रा, क्या करूं इस यूनियन लीडर का। ना तो हरामज़ादा बिकता है ना टूटता है।
गर्ग बाबू, हमारे डरबा डिस्ट्रिक्ट में कहते हैं कि जो आदमी न टूटता हो न बिकता हो, उसका एक ही इलाज है, मौत। अरे घबराओ नहीं, तोरे दामन में दाग नहीं आएगा। अपना काट कर है ना, चाकू में एक्सपर्ट, उस लीडर को हमेशा के लिए मौत की नींद सुलाई देगा। ऐसे।
लक्ष्मी,
ये लो, तुम थोड़ा सा खाना खा लो।
मैं नहीं खा सकती। आज पूरी बस्ती में किसी के घर में चूल्हा नहीं जला है, मैं अकेली कैसे खा लूं?
मुझे सब मालूम है लक्ष्मी, मगर इस हालत में तुम्हारा भूखा रहना ठीक नहीं है। तुम्हारे पेट में हमारा बच्चा जो पल रहा है, तुम्हें उसके लिए कुछ ना कुछ खाना ही पड़ेगा। हाँ,
तुम्हारा बेटा अभी से इस भूख हड़ताल में हिस्सा लेगा, तभी तो बड़ा होकर मजदूरों का मसीहा बनेगा।
जिद मत करो, कुछ खा लो।
नहीं,
देखो, तुम्हें मेरी कसम है। आ करो, आ, आ। कौन हो तुम, क्या चाहते हो?
तुम्हारी जान।
सारे सबूतों और गवाहों के बयानात से यह साबित होता है कि मुलजिमा राजलक्ष्मी के काटकर नाम के आदमी के साथ नाजायज संबंध थे। जिस दिन यह कत्ल की वारदात हुई, उस दिन मुलजिमा के पति सतप्रकाश ने मुलजिमा को अपने यार के साथ रंगरलियां मनाते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया और अपनी काली करतूतों को छिपाने के लिए मुलजिमा ने अपने पति का बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया।
नहीं! ये झूठ है, ये झूठ है, ये झूठ है, ये झूठ है।
मुलजिमा का यह जुर्म सख्त से सख्त सजा के काबिल है, लेकिन मुलजिमा गर्भवती है, इसलिए अदालत रहम का बर्ताव करते हुए उसे 7 साल कैद की सजा सुनाती है।
साथी बिना, साथी बिना कैसे कटे रास्ता जीवन का।
दोषी तो निर्दोष रहा, निर्दोषों को मिले सजा। प्यार मेरा दाग बना मेरे दामन का। साथी बिना, साथी बिना कैसे कटे रस्ता जीवन का। दोषी तो निर्दोष रहा, निर्दोषों को मिले सजा। प्यार मेरा दाग बना मेरे दामन का। पल न झुलाए देव की मैया, कैद में जन्मे कृष्ण कन्हैया। समय ने अपने को दोहराया, बीता हुआ जुग फिर से आया। दुनिया ने साथ दिया है अब किसका। दोषी तो निर्दोष रहा, निर्दोषों को मिले सजा। प्यार मेरा दाग बना मेरे दामन का।
राजलक्ष्मी, आज से तुम्हारी सजा खत्म।
इस बस्ती वालों ने मेरे पेट की आग बुझाई, मुझे पाला पोसा, प्यार दिया। कोई रिश्ता ना होने के बावजूद भी मेरे सब कुछ बन गए। बस उस दिन से, उसी दिन से जब भी मैं किसी गरीब को भूखा मरते हुए देखता हूं तो मेरे अंदर से एक आवाज आती है, आजाद, मिटा दे, मिटा दे उनके दुखों को, चाहे उसके लिए तुझे कितने ही पाप, कितने ही जुर्म क्यों न करने पड़े। आजादी मिलने के बाद भी आज तक इस देश के गरीब गुलाम हैं, गुलामी की वो जंजीरें तोड़कर उन्हें आजादी दिला सकूं। इसलिए मेरी मां ने मेरा नाम आजाद रखा, जेल की कैद में।
जिन लोगों ने तुम्हारे माँ बाप का खून किया, तुमने उनसे बदला नहीं लिया?
उन सालों की शक्लें नहीं देखी थी मैंने, वरना पाताल में भी जाकर ढूंढ निकालता। इसलिए जब भी मैं किसी अमीर को लूटता हूं ना, एक अजीब सा सुकून मिलता है मुझे। ऐसा लगता है जैसे उन हरामजादों से अपने माँ बाप की मौत का बदला ले रहा हूं।
रूपा, रूप, आ दा द
आजाद।
<laughs> ये जलेबी तो तू बेचेगी नहीं।
ये तो मैं खुद खाऊंगी।
अरे पगली, जब तू बचपन से चाहती है आजाद को तो उसे बोल क्यों नहीं देती?
ये बातें बोली थोड़ी जाती हैं, समझी जाती हैं।
हाँ चल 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 चल।
भाई भाई ठीक चलो, भाई ठीक चलो। हाँ उड़ गया, उड़ गया, उड़ गया, उड़ गया।
अरे अरे सॉलिड मुखी पतंग है रे। हाँ चल चल चल, ढील दे। अरे ढील दे ना, अरे ढील दे, ढील दे।
देखा, वो खाली बच्चों के साथ खेलना जानता है और पतंग उड़ाना जानता है। तेरे दिल में उसके लिए क्या है वो क्या समझेगा?
एक दिन वो सब कुछ अपने आप समझ जाएगा और खुद मुझसे आकर कहेगा, रूपा मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ।
अरे तू बस ढील छोड़ता जा। हाँ हाँ छोड़ता जा रे, खिड़की खाली कर दे तू। अरे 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 पतंग कैसे गुल हो गई? अरे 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 चल चल, मैं लेके आता हूँ, मैं लेके आता हूँ। अरे कहाँ जा रही है यार? अरे यार उधर टेरेस, अरे टेरेस में फंस गई है वो। हाँ उधर ही गिरने वाली है। हाँ हाँ। अरे अरे वुमेन हॉस्टल में कहाँ गई?
भाई चलो भाई।
हाँ हाँ चढ़ता हूँ। अरे आ आ अरे मिल गई मिल गई।
ला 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 ला।
खुली वाली।
अरे वैशाली, जरा मेरा टॉवल देना तो।
ओफ हो, हर रोज भूल कर चली जाती है। मैं नहीं देने वाली हूँ टॉवेल वॉवेल।
अरे बाबा, कल से नहीं भूलूंगी, प्लीज आज आखिरी बार दे देना।
तो खुद बाहर आकर ले ले, यहाँ ऐसा कोई नहीं है जो तुझे रेप कर देगा। कभी टॉवेल, कभी ये, कभी वो।
वैशाली, आजकल तेरे नखरे बड़े। अरे फिर गायब। जरूर बालकनी में खड़े खड़े किसी लड़के पर लाइन मार रही होगी। तुम पकड़ो इसे, पकड़ो, पकड़ो इसे।
पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया।
छोड़ो मुझे, You idiot, leave me. छोड़ो। गीता, वैशाली, पकड़ो इसे।
पब्लिक धुलाई, अरे पब्लिक धुलाई से बचो, भागो।
अरे पकड़ो इसे, भागने ना पाए, पकड़ो इसे। अरे पकड़ो, अरे पकड़ो।
जय बजरंगबली।
देख लूंगी। कुछ भी बोल शालू, लड़के को मानना पड़ेगा। हाय क्या छलांग मारी, हाय मेरा तो दिल ही ले गया साथ में।
इसकी जगह मैं होती तो उसको कमरे के बाहर धक्का मारने के बजाय कमरे में ही दबोच के रख लेती। मगर यह है ना सती सावित्री की छठी औलाद। अरे बड़ी मुश्किल से तो एक मुर्गा आया था इस पोल्ट्री फार्म में, मगर कुकड़ों को करने से पहले ही भगा दिया बेचारे को।
चुप रहो, कुछ शर्म वरम नहीं है तुम लोगों को। बस एक बार और मुझे वो मिल जाए फिर दिखा दूंगी मैं उसे।
अरे डब्बा ठीक से,
ए, नीचे उतरो।
अभी बैनर पूरा नहीं हुआ।
मैं कहती हूँ नीचे उतरो।
अरे कमाल है, तुम जब चढ़ने के लिए तो मैं चढ़ जाऊं और उतरने के लिए तो मैं उतर जाऊं, बाप करा है क्या?
यू लड़कियों को छेड़ने वालों को पुलिस क्या सजा देती है ये तुम्हें मालूम नहीं है, और तुमने एक ऐसी लड़की को छेड़ा है जो खुद पुलिस में है। मवाली गुंडे, चल मेरे साथ।
देखो देखो, मैं कसम खाकर कहता हूं कि मुझे पता ही नहीं था कि तुम सचमुच पुलिस इंस्पेक्टर हो। पहली बार तो मैं तुम्हें कपड़ों में देख रहा हूं।
क्या
मेरा मतलब पहली बार मैंने तुम्हें इस शानदार वर्दी में देखा है। उस दिन तुम्हें बिना कपड़ों में देखने की जो मुझसे गलती हो गई उसके लिए मुझे माफ कर दो, लेकिन क्या करूं, उस दिन के बाद मुझे रात रात भर नींद नहीं आती। मुझे तुमसे प्यार हो गया है।
प्यार? तू मुझसे प्यार करेगा? गुंडा मवाली होकर एक पुलिस वाली से प्यार करेगा? चल।
अरे अरे, ये प्यार का मामला ही कुछ टेढ़ा होता है। ड्राइवर अपनी मालकिन से प्यार करता है, डॉक्टर नर्स से, और बॉस अपनी सेक्रेटरी से, लेकिन एक लोफर एक पुलिस वाली से प्यार करे, ये बात कुछ नहीं लगती है ना।
Shut up, you.
बैठिए।
चल पैदल चल, चल।
खामोश, खामोश। जानते हो तुम लोग जिसके खिलाफ कंप्लेंट लिखवाने आए हो वो कौन है? नेता हीरावत मिश्रा जी का बेटा है, और वो नेता मेरे पिता समान है। उन्होंने मुझे ये नौकरी दिलवाई है। नहीं लिखूंगा मैं तुम्हारी रिपोर्ट। दफा हो जाओ तुम लोग यहाँ से।
कैसे दफा हो जाए साहब? उस कमीने ने मेरी जवान लड़की की इज्जत लूटने की कोशिश की है।
अरे जवान लड़की की इज्जत नहीं तो क्या तेरे
ओ साहब, तुम्हारी भी तो मां बहन होगी ना, अगर उसके साथ ऐसा हो जाता तो? चुप चुप बदतमीज, इंस्पेक्टर साहब से बदतमीजी करता है। अरे इनकी एक तो क्या 10-10 बहनें होंगी तो भी हर एक के लिए अलग अलग फ्रिज खरीदकर उसमें उनको रख सकते हैं। इतना पैसा इनके पास, तेरे पास क्या है? बर्फ का एक टुकड़ा खरीदने की औकात है तेरी? आप गलत मत समझना साहब, ये साले जाहिल गवार अनपढ़, इन लोगों की इतनी हिम्मत कि आप जैसे हरामी कुत्ते के सामने, मेरे मतलब आप जैसे पढ़े लिखे अफसर के सामने जबान चलाए। ये साले गरीब गधे सिर्फ वोट देकर लोगों को नेता बनाना जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि नेता बनने के बाद उनके हाथ में कितना पावर आ जाता है, वो कितने ऐसे लोगों को इंस्पेक्टर बना सकते हैं। भैया ये कोई जहांगीर का दरबार है जो तुम लोग घंटी बजाओगे और तुम्हें इंसाफ मिल जाएगा? चलो निकलो यहाँ से, चलो निकलो निकलो निकलो, चलो भैया निकलो निकलो। अरे जाओ ना, मेरा मुंह क्या देख रहे हो, जाओ। आप गलत मत समझिए साहब, आप एक काम कीजिए, आप अपने नाम के बीच में से ये बिंदी हटा दीजिए और ए लगा दीजिए, तो आपका नाम आपके धंधे के हिसाब से एकदम फिट हो जाएगा। डी लाल से दलाल। यह बदतमीजी तूने पुलिस स्टेशन में की इसलिए बच गया, बाहर करने की हिम्मत ना करना वरना हाथ काट कर गले में लटका दूंगा।
आजाद, आखिर तुम करना क्या चाहते हो? क्या हम उस नेता के बेटे को ऐसे ही छोड़ देंगे?
उस कुत्ते को सबक मैं सिखाऊंगा। कौन है साले? चोरू के भाई को साला, पैसे वाले को लाला, और तेरी तरह कीड़े जहां बहते हैं उसे कहते हैं नाला। आज के बाद तूने किसी भी लड़की पर बुरी नजर डाली तो तेरा वो हाल करूंगा कि तू किसी लड़की से नजर मिलाने के लायक नहीं रहेगा।
इतना हिम्मत उस गटर में रहने वाले कीड़े का, मैं उसका सारा का सारा खून नाले में बहा दूंगा। चल मैं।
अरे ठहर जा भाई, ठहर जा, हम तेरे हाथ जोड़ते बैठ जा हुआ, अब तू हुआ जाके अपना मुंह काला मत कर लेना।
मतलब?
मतलब ये कि ये जो झोपड़पट्टी वाले गरीब लोग होते हैं ना साले, इनके खोपड़िया में बारूद भरा होता है। अच्छी अच्छी सरकार का तख्ता उलट देते, तुम क्या चीज हो? हम तुमसे कहते हैं जब तक ये मामला ठंडा नहीं हो जाता हम तेरे आगे हाथ जोड़ते कुछ करना नहीं, वरना कहीं अपोजिशन वालों को पता चला तो जीना मुश्किल। रोज मोर्चा निकलेगा, रोज नारेबाजी होगी, बर्बाद होके रह जाएंगे।
इसीलिए मैं कहता हूं कि उन झोपड़पट्टी वालों को वहां से हटाओ, मगर एक तुम हो, अपनी कुर्सी का बिल्कुल फायदा ही नहीं उठाते। अरे उस जगह एक आलीशान 5 स्टार होटल खड़ा करेंगे, करोड़ों रुपए का फायदा होगा। अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, जो आज तक नहीं हुआ वो हो जाने दो, वरना वो दिन दूर नहीं कि आजाद की तरह झोपड़पट्टी का हर आदमी तुम्हारे घर में घुसकर तुम्हारी भी धुलाई कर दे।
क्या मैं अंदर आ सकता हूँ?
यस,
<laughs> तुम्हारे दिल जैसा ही तुम्हारा सब कुछ बढ़िया हो, घर, गृहस्थी, जीवन।
बैठिए।
Thank you.
बोलिए, आपकी प्रॉब्लम क्या है?
रातों को नींद नहीं आती, सांस लेना भी मुश्किल हो गया। दर्द सिर्फ छाती में नहीं पेट में भी है।
तो फिर यहाँ क्यों आए हो? ये कोई डॉक्टर की डिस्पेंसरी है क्या?
पहले डॉक्टर के पास ही किया था, लेकिन उसने कहा अगर तुम्हें कोई दिल की बीमारी हो तो हम इलाज कर सकते हैं, मगर तुम्हारा तो दिल ही नहीं है, इसलिए पुलिस में रिपोर्ट लिखाने आ गया। मगर मुझे तो लगता है मेरा दिल किसी ने चुरा लिया है।
क्या बकवास कर रहे हो?
मैं बकवास नहीं कर रहा हूँ, अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो मेरा एक्सरे देख लीजिए। ये देखिए, देख रही हैं आप, जहां दिल होना चाहिए था वहां एक होल है, खड्डा।
आजाद?
हाँ शालू।
You bloody rascal, scoundrel, idiot, how dare you come here?
अरे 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 अरे, अंग्रेजी के इतने सारे लफ्ज बोलने के बजाय काम के सिर्फ 3 लफ्ज बोल देती, I love you.
Shut up! तुम्हारी ये हिम्मत कैसे?
<laughs> मैं जानता हूं मेरी गुल्ली कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो, लेकिन प्यार का इकरार करने से झिझकती हो।
मैं और तुमसे प्यार? सूरत देखिए अपने आईने में।
<laughs> सूरत, प्यार के लिए सूरत की जरूरत थोड़ी पड़ती है। अगर तुम मुझसे प्यार नहीं करती तो अब तक मुझे हवालात में बंद करके मेरे घुटने तोड़ चुकी होती।
यू चलो निकलो यहाँ से, जाते हो कि नहीं यहाँ से?
जाता हूँ जाता हूँ, मगर मैं कल सुबह 6 बजे तक का मौका देता हूँ। अगर कल सुबह तक तुमने मुझे I love you नहीं कहा ना, तो तुम्हारे हॉस्टल के नीचे रेल की पटरी है ना, वहां लेटकर ट्रेन के नीचे अपना सर दे दूंगा और मेरी मौत की जिम्मेदार तुम होगी। तुम लोग सब गवाह हो। Good bye.
Inspector Shalu, inspector Shalu हाजिर हो। Your honour, कठेरे में खड़ी मुलजिमा शालू पर यह इल्जाम है कि ये आजाद नाम के एक नौजवान से प्यार करती है, मगर अपने अंदर के प्यार को बाहर नहीं आने देती, जिसकी वजह से वो खूबसूरत नौजवान अपनी जान देने पर तुला हुआ है। अगर उसने जान दे दी तो उसकी जिम्मेदारी ये मुलजिमा होगी। Your honour, ये गलत है। Your honour, मैं एक पुलिस इंस्पेक्टर हूँ, एक गुंडे मवाली से कैसे प्यार कर सकती हूँ? I object your honour. ये प्यार करती है, इसका मेरे पास ठोस सबूत है जो मुलजिमा के तकिए के नीचे से पाया गया। ये गुल्ली। Order, order, order. दरअसल इस प्यार की शुरुआत ही इस गुल्ली से हुई थी मिलॉर्ड। इस गुल्ली के जरिए ही आजाद इसके दिल में छेद करके अंदर घुसा था। आजाद ने ये छेद वाला एक्सरे मुलजिमा को दिया था। ये भी मुलजिमा के बेडरूम से बरामद हुआ है। आजाद का दिल मुलजिमा के प्यार में किस बुरी तरह जख्मी होकर गायब हो गया है, ये साबित करने के लिए इससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए your honour? आप खुद ही देखिए।
मैं अदालत से दरख्वास्त करती हूँ कि मुलजिमा को इस जुर्म की माकूल सजा दी जाए। That's all your honour. इन सबूतों से ये जाहिर होता है कि मुलजिमा शालू आजाद से प्यार करती है।
अगर कल सुबह तक तुमने मुझे I love you नहीं कहा तो तुम्हारे हॉस्टल के पीछे जो रेल की पटरी है ना, वहां लेटकर ट्रेन के नीचे अपना सर दे दूंगा और मेरी मौत के जिम्मेदार तुम होगी।
ये क्या पागलपन है आजाद? मैं कहती हूँ उठो यहाँ से।
अब यहां से मैं नहीं, मेरी लाश ही उठेगी गुल्ली। 5 मिनट में ट्रेन आती होगी। अगर 5 मिनट के अंदर तुमने मुझे I love you नहीं कहा तो मैं यहीं लेटा रहूंगा और ट्रेन के नीचे अपनी जान दे दूंगा।
आजाद, क्यों मुझे परेशान कर रहे हो? उठो प्लीज।
पहले तुम मुझे I love you कहो और वो माला उठाकर मेरे गले में डाल दो, मैं फटाक से उठ जाऊंगा। अरे सोच क्या रही हो? गर्दन धड़ से अलग होने के बाद फैसला करोगी क्या? नहीं, पटरी हिलने की आवाज मेरे कानों तक आ रही है, मतलब ट्रेन आ रही है, जल्दी करो। लगता है ये माला तुम मेरी लाश पर ही डालोगी।
I love you Azad, I love you. आज रेल हड़ताल? You cheat! आज रेल हड़ताल है इसलिए पटरी पर आकर लेटे हो।
वो
तुम एक नंबर के गुंडे बदमाश और मवाली हो।
मगर शालू।
शालू वालू कुछ नहीं, तुम एकदम चालू हो।
हाँ।
मगर फिर भी तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो।
हैं?
मैं झूमता हुआ सावन, मेरी मोरनी तू मन भावन। मैं झूमता हुआ सावन, मेरी मोरनी तू मन भावन। तुझे देख देख झूमूं मैं, बिना तेरे कैसे गाऊं मैं, तेरे बिना जीना पाऊं मैं।
तू झूमता हुआ सावन, मैं मोरनी तेरी साजन।
मैं झूमता हुआ सावन, मेरी मोरनी तू मन भावन। ठुमक ठुमक चले दिल ही दिल में हाथ मले, जो तेरी चाल देखे।
प्यार का तू जाल डाले हुई मैं तेरे हवाले, कोई ये कमाल देखे।
ठुमक ठुमक चले दिल ही दिल में हाथ मले, जो तेरी चाल देखे।
प्यार का तू जाल डाले हुई मैं तेरे हवाले, कोई ये कमाल देखे। तुझे देख देख नाचूं मैं, बिना तेरे कैसे गाऊं मैं, तेरे बिना जीना पाऊं मैं।
मैं झूमता हुआ सावन, मेरी मोरनी तू मन भावन।
तू झूमता हुआ सावन, मैं मोरनी तेरी साजन। आग जाग जाए मन में बिजली सी दौड़े तन में, जब तू मुझको छुए।
कसम न तोड़ना तू हमको न छोड़ना, तू हम तो तेरे हुए।
आग जाग जाए मन में बिजली सी दौड़े तन में, जब तू मुझको
कसमें न तोड़ना तो हमको न छोड़ना, तो हम तो तेरे हुए। तुझे देख देख झूमूं मैं, बिना तेरे कैसे गाऊं मैं, तेरे बिना जीना पाऊं मैं। तू झूमता हुआ सावन, मैं मोरनी तेरी साजन, तुझे देख देख नाचूं मैं, बिना तेरे कैसे गाऊं मैं, तेरे बिना जीना पाऊं मैं झूमता हुआ सावन, मेरी मोरनी तू मन भावन। तू झूमता हुआ सावन, मैं मोरनी तेरी साजन।
ये देखो, ये लोग यहाँ क्यों आ रहे हैं?
अरे साहब आप एक काम करो, आप चलो हम आते हैं। चल। <laughs> नमस्ते नमस्ते, कहिए क्या सेवा करें आप लोगों की?
आप तो जानते हैं पिछले 20 बरसों से हम यहाँ रह रहे हैं, मगर अभी तक हमें राशन कार्ड नहीं मिला।
हाँ? क्या बात करती?
हाँ, पीने के पानी की बहुत तकलीफ है साहब।
अच्छा आप लोग एक काम करो, अपना अर्जी दो, हम उस पर रोशनी डालूंगा और फौरन जो उसका काम कराए दूंगा। लाओ जल्दी लाओ, चल लाओ भाई लाओ, लाओ जल्दी लाओ। भारत देश में यही तो चलता है, खाली एप्लीकेशन चलता है, काम नहीं चलता है। अभी देखो हम कैसे काम को बढ़ावा देते हैं। जल्दी करो बाबू, अच्छा लिखा है ना, ऐसा ना हो दूसरी बस्ती का काम कराए ढाले। अरे कितना प्यारा बच्चा तुम्हारा बच्चा है। अरे मुझे अच्छा तो भाइयों अपने अपने घर जाओ, सुखी रहो, हम फिर आऊंगा। है? चलो जाओ जाओ, जय राम जी की, बहुत सुखी रहो। अरे क्या है गाड़ी पे पार्टी को फटाक देनी से पटक रहे हो?
लगता है कि तुम्हें शर्म नाम की कोई चीज ही नहीं है।
आए?
उस दिन तुम तैश में आके क्या कह रहे थे कि मैं बस्ती वालों को बर्बाद कर दूंगा, तबाह कर दूंगा, उनको निकाल दूंगा, मिटा दूंगा, और आज उन्हीं की अर्जियां ले रहे हो, उन्हीं की शिकायतें सुन रहे हो।
क्या? अरे हम स्लम क्लियरेंस बोर्ड का चेयरमैन बनना चाहता हूं ना, तो थोड़ा सा नाटक कर रहा था और कुछ नहीं है साहेब।
लगता है कि तुम उनके साथ ही नहीं, हमारे साथ भी नाटक कर रहे हो।
अरे नहीं सरकार, तुम तो हमारे अन्नदाता हो, हमारे माई हो, हमारे बाप हो, हमारे माई बाप हो। तुम्हारे साथ नाटक करके किसी को मरना है का?
तो फिर हम कितने दिनों से कह रहे हैं कि झोपड़पट्टी यहाँ से खाली करवाओ, हमें यहाँ पर एक 5 स्टार होटल बनाना है। हमेशा हाँ हाँ करते हो लेकिन करते कुछ नहीं हो।
अच्छा चलो, आज गुस्सा थूक दो। आप यही चाहते हैं ना कि ये झोपड़पट्टी ही आना रहे, तो चलो कल हम अपना जन्मदिन नहीं मनाऊंगा।
तुम्हारे जन्मदिन ना मनाने से झोपड़पट्टी हटने का क्या संबंध?
बहुत बड़ा संबंध है साहब। जैसे हमारे डरबा डिस्ट्रिक्ट का हमसे संबंध है ना, वैसे ये बस्ती वालों का हमसे संबंध है। ये बस्ती वाले हमको वोट देते हैं तो हम इलेक्शन में जीतते हैं। अब कल इनकी बस्ती जलकर राख हो जाएगी तो ऐसे गम के माहौल में हम अपने जन्मदिन की खुशियां कैसे मना सकते हैं? फिर समझ में नहीं आया तो एक काम करो, कल के अखबार में खबर पढ़ लेना।
आजाद भैया, आजाद भैया, अपनी बस्ती में आग लगी नहीं, लगाई गई है।
कौन लगा सकता है?
वो बिल्ला लोहार है ना, वो ऐसा काम करता है। कल मैंने उसको अपनी बस्ती के आसपास घूमते हुए देखा था।
नमस्कार।
आगे बता।
क्या कर रहे हो?
भाई बाप देखो, पूरी बस्ती जलकर खाक हो गई, हमारे घर जल गए, हम कहाँ जाएंगे?
नहीं बता, नहीं बता।
हम आपको कौन सी भाषा में धीरज दें, कौन सी भाषा में आश्वासन दें, हमारे पास शब्द नहीं है। हम थोड़ी सी भेंट लाए, गरीब की भेंट स्वीकार कर लो। चले भाई बहनों को खाने का पैकेट दो, जल्दी करो। चलो चलो ले आओ, सब भूखा है, चलो।
जो सामान जल गया उसका नुकसान तो पूरा कर देंगे, लेकिन इस बेचारे की मासूम बच्ची जलकर राख हो गई, उसे कौन वापस लाएगा?
अरे नहीं बहन, भगवान के लिए नहीं रो। अरे जब तोरा दुख हमसे नहीं देखा जाता है तो ये बेचारी तो माँ है, इनके दिल पर क्या बीत रही होगी हम अच्छी तरह जानते हैं। हम भी डरबा डिस्ट्रिक्ट के हैं, हमको मालूम है जब किसी माँ की औलाद बिछड़ जाती है तो उसका कलेजा फट जाता है। ना माँ, ना ना नहीं रो, हम हैं, चिंता नहीं कर।
न जाने वो कौन राक्षस है जिसने हमारी बस्ती में आग लगाई।
नहीं नहीं बहन जी, ऐसा गलत मत सोचिए। हम पूरा तहकीकात कराया हूँ तो पता चला कि दुर्घटना का जिम्मेदार और कोनो नहीं है, ये कमबख्त ट्रांसफार्मर है। इसके अंदर शॉर्ट सर्किट है, इसमें से चिंगारी निकलता है, तो थोड़ा सा चिंगारी उड़ के झोपड़ा पे गया और झोपड़ा में आग लग गया, तो ऐसा हो गया। लेकिन आप लोग चिंता नहीं करो, हम दूसरा सुरक्षित जगह ढूंढ रहा हूं और जैसे ही जगह मिलेगा आप सबको यहाँ से निकाल के वहां आराम से बसाए देंगे।
बताता हूँ, बताता हूँ। कौन? मुझे नेताजी इराक मिश्रा ने आग लगाने के लिए कहा था।
और हम कसम खाता हूं कि जब तक आप लोगों का दुख दर्द दूर नहीं करूंगा चैन से नहीं बैठूंगा। यह हमारा वादा है डरबा डिस्ट्रिक्ट वाले का। तो अब हम चलता हूं, जय राम जी की। छी छी छी, कितना गंदा बस्ती है यहाँ, तो प्लेट मारना चाहिए। चले ड्राइवर, तू काहे रुका हुआ है, चल।
तेरी तो रोक! खाओ खाओ उस कमीने की दी हुई छूटन खाओ। अरे बेवकूफो, कब अकल आएगी तुम लोगों को? वो जो तुम लोगों के आंसू पोंछने का नाटक करके गया ना, उसी हरामजादे ने अपनी बस्ती में आग लगाई है।
ये क्या कह रहे हो आजाद भैया?
हाँ ठीक कह रहा हूँ, उसी ने ये चाल चली है अपनी बस्ती खाली करवाने के लिए।
खबरदार जो नेताजी के बारे में कुछ शराब शराब बोला तो जबान खींच लूंगा तेरी। समझता क्या है अपने आप को? उल्टी सीधी बातें करके लोगों को भड़का रहा है क्या नेताजी के खिलाफ? है कोई सबूत, है कोई गवाह तेरे पास?
अरे सबूत है वो। तू गवाही दे सकता है?
नहीं नहीं नहीं, मैं गवाही नहीं दूंगा। वो मेरे बच्चों को मार डालेंगे आजाद भैया, मुझ में रहम करो, रहम करो आजाद भैया।
चुप क्यों हो गया? चल बता। और तुम लोग सुनो, इसकी बातों में मत आना। हमारे नेता तो देवता है, देवता, और देवता कभी पाप कर सकते हैं? अबे दोबारा नेताजी पे इल्जाम लगाया ना तो सीधे अंदर कर दूंगा, टांगे तोड़कर सारी हीरोगिरी निकाल दूंगा, समझा क्या?
हाँ मैं पागल हो गया हूँ, आज मैं उस नेता को जिंदा नहीं छोड़ूंगा।
उसे मार डालने से क्या होगा आजाद? क्या हमारी तकलीफें दूर हो जाएंगी? ये जली हुई बस्ती क्या फिर से बस जाएगी? चंपा मौसी की बच्ची क्या फिर से वापस लौट आएगी?
तो मैं क्या करूं? सब कुछ जानते हुए भी हाथ पर हाथ धरे बैठा रहूं?
आजाद भैया, आजाद भैया, तुम्हारा लेटर पोस्टमैन देकर गया।
क्या हुआ? किसकी चिट्ठी थी?
आपने जो इंस्पेक्टर बनने की अर्जी भेजी थी ना, उसी का इंटरव्यू लेटर आया।
सच? ये तो बहुत अच्छी बात है। तुमने अभी अभी पूछा था ना कि मैं क्या करूं, तुम्हारे सवाल का जवाब अपने आप मिल गया है। तुम इंस्पेक्टर बन जाओ आजाद।
अरे मुझे नहीं बनना इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर
आखिर तुम पुलिस की नौकरी क्यों नहीं करना चाहते? क्या बुराई है उसमें?
पुलिस की नौकरी और मेरे मिजाज में जमीन आसमान का फर्क है काकी। अरे नहीं जमेगी मुझे पुलिस की नौकरी।
क्यों नहीं जमेगी आजाद? हम लोगों के पास है ही क्या? भूख, गरीबी, लाचारी। दौलत और ताकत तो अमीरों के पास होती है। उनसे लड़ने के लिए हमें कोई तो सहारा चाहिए।
जरा सोचो बेटा, हम गरीबों के दुख दर्द समझने वाला तुम जैसा कोई हमदर्द अगर पुलिस का अफसर बन जाए तो हम लोगों के लिए कितना बड़ा आसरा हो सकता है।
आजाद भैया, तुम पुलिस वाले बन जाओ और हमारी मुन्नी को जलाने वालों को खूब मारो।
Good, very good, excellent my boy, excellent.
ए, ये क्या जुल्म है?
आप लोगों को ये जमीन खाली करनी ही होगी। ये देखो, सरकार का ऑर्डर है।
अरे किसी का भी ऑर्डर हो, हम नहीं मानेंगे। अरे नहीं करते बस्ती खाली, जाओ तुम। ये जाके हमारी लाशों पर से ले जानी पड़ेगी तुम्हें।
ए लड़की, अगर ज्यादा गड़बड़ की तो तुम्हारी लाश पे से ही ले जाएंगे, समझी क्या?
हाँ घबरा नहीं, हम आ गया हूं। बंद करो, बंद करो, अरे ठहरो, बंद करो, बस बस। ए इंस्पेक्टर, अरे क्या कर रहे हो तुम? ये सब हमारे आदमी कैसे हाथ लगा रहे हो? खबरदार कोई हाथ लगाया तो इनको हम समझाएंगे, अपनी जबान से, डंडा से नहीं, समझे? हाँ तो भाइयों बहनों, झगड़ा करने से कोनो फायदा नहीं है। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश किया, पुराना पुराना दस्तावेज देखा, सरकारी ऑफिस में गया, बड़े बड़े मंत्री लोग से मिला, मगर ऐसा कोई कानूनी सबूत है ही नहीं कि आप लोग यहाँ गुज़िश्ता पिछले 20 साल से रहते हैं। बस जैसे झटका आपको लगा वैसे हमको भी लगा, मगर क्या करें, बहुत शर्मिंदगी से कहना पड़ता है कि आप लोगों को ये जगह खाली करना पड़ेगी। आप क्या करें, कानून कानून है और कानून का कान नहीं खींचो, नहीं तो खून निकल आएगा।
अरे वाह रे हमारा नेता, आज तू कानून की बात करता है। 20 बरस से हम बोलता है हमारा राशन कार्ड बनवाओ, वो नहीं बनवाया, और आज जगह खाली करने को बोलता है।
अरे इसने सब कुछ कराया है, सारे फसाद की जड़ यही है, मारो साले को।
ये सब गोली में चले, ये हम खून खराबा नहीं चाहते, हम चले जाते हैं, हम बस्ती छोड़कर चले जाते हैं। बस्ती वालों चलो चलो, हम यहाँ से जाते हैं, चलो चलो।
Ration card.
ये इतना जल्दी इतना सारा राशन कार्ड बन कैसे गया?
ठीक उसी तरह नेताजी, जिस तरह इतनी जल्दी बस्ती तोड़ने का ऑर्डर आ गया।
आजाद बेटा, हमको नहीं लगता कि तुम इन लोगों को ज्यादा दिनों तक बस्ती में रख सकोगे। कहा है कि म्युनिसिपैलिटी वाले कोर्ट में केस तो जरूर करेंगे।
केस तो हम भी लड़ेंगे नेताजी, क्योंकि केस कोई भी हो, अपने देश में 10-15 बरस तो चलता ही है। 20 बरस का सबूत यह राशन कार्ड है और 10-15 बरस का सबूत आपकी सरकार खुद ही दे देगी। क्यों नेताजी? जाने से पहले एक सलाह सुनते जाइए। गरीबों को इतना सताना अच्छा नहीं कि वो मरने को तैयार हो जाए, क्योंकि जिस दिन गरीब ने मरने का फैसला कर लिया, कोई भी अमीर जी नहीं पाएगा।
हाँ। हमारे पुलिस स्टेशन का चार्ज लेने इंस्पेक्टर आ रहा है या कोई नेता?
अरे यार खरे, मुझे तो ये कोई नेता से भी बड़ा आदमी लगता है।
हाँ? अरे काय का नेता, ये तो मवाली है साला, इंस्पेक्टर बन गया।
बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, अब तुम लोग अपने अपने घर जाओ। मिस्टर दलाल, मेरे आते ही आपकी छुट्टी हो गई। जाते जाते चार्ज तो देते जाइए।
खुद ही अंदर जाकर ले लो।
ले लेता हूं।
Good morning sir. Good morning sir. Good morning sir.
Morning.
Morning sir.
Good morning sir.
Good morning.
Good morning sir.
Welcome sir. Good morning sir. Sir ये पलंग तोड़ पान खास आपके लिए।
सर वो हमारे हेड कांस्टेबल हरी दादा हैं। <laughs> 30 साल हो गए उनको पुलिस की नौकरी करते हुए, लेकिन आज तक नहीं सुधरे।
जी हाँ सर, ये ऐसा बेवकूफ पुलिस वाला है कि जब भी बस में सफर करता है टिकट लेकर करता है।
माफी चाहता हूं सर, 4 दिन की छुट्टी पर चला गया था, इसलिए पहले दिन आपके स्वागत के लिए आ नहीं सका।
कोई बात नहीं, जाओ अपना काम करो।
सर ये हमारी बिरादरी का है ही नहीं। भगवान ने इसे 3-3 बेटियां दी हैं, फिर भी रिश्वत नहीं लेता।
और सर इसकी बेटियों की शादी कैसे होगी ये तो मेरी समझ में आता ही नहीं है। 85 साल की उम्र हो गई उनकी।
85 साल?
मतलब हाँ, तीनों बेटियों की मिला के सर अभी तक एक की भी शादी नहीं हुई।
हरी दादा।
Yes sir.
जानते हो भगवान ने पुलिस वाले को 2 हाथ क्यों दिए?
क्यों सर?
एक हाथ तनख्वाह लेने के लिए और दूसरा हाथ रिश्वत लेने के लिए। लेकिन मैंने सुना है कि तुम अपना दूसरा हाथ इस्तेमाल ही नहीं करते।
आपने ठीक सुना है सर, और मैं इस्तेमाल करना भी नहीं चाहता।
नहीं करना चाहते। हरी दादा, यह असूल, सिद्धांत, सच्चाई, ईमानदारी, ये जितने भी बड़े बड़े लफ्ज है ना, ये दुनिया के बेउसूल और बेईमान लोगों ने बनाए।
सर मेरा मानना यह है कि जब दूसरे डिपार्टमेंट के लोग कोई गलती करते हैं तो उसका बुरा असर सिर्फ उस डिपार्टमेंट पर पड़ता है, लेकिन जब हमारा पुलिस डिपार्टमेंट कोई गलती करता है तो उसका असर पूरे समाज पर पड़ता है।
हरी दादा, ये बेवकूफी की बात है।
सर, अगर ईमानदारी से जीने का मतलब बेवकूफी है तो मैं अपनी नौकरी के बचे हुए दिन भी बेवकूफी में ही गुजारना पसंद करूंगा।
तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। ऊपर क्या है, नाक के नीचे क्या है, मुछ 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 मुछ।
मेरे दिल की आग तेरे दिल में जलने लगी, सपनों की डोली में तेरे संग मैं चलने लगी, सपनों की डोली में तेरे संग मैं चलने लगी। दिया दिया दे दिया दिल तुझको।
दिया।
प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
ओ प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
कहता था जो दिल मेरा तूने कह दिया।
प्यार के बस में हो गया ये मेरा जिया।
दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
अनबोली प्रीत मेरी आज रंग ले आई।
बिन बोले बिन मांगे मिल गई मुझे खुदाई।
अनबोली प्रीत मेरी आज रंग ले आई।
बिन बोले बिन मांगे मिल गई मुझे खुदाई।
बोल सके जो होठ न मेरे तूने बोल दिया। दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
कहता था जो दिल मेरा तूने कह दिया।
प्यार के बस में हो गया ये मेरा जिया।
दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
ओ प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया। रूप है या कुदरत की कोई जादूगरी,
छलके तेरे तन मन से इतनी प्रीत भरी।
रूप है या कुदरत की कोई जादूगरी,
छलके तेरे तन मन से इतनी प्रीत भरी।
रब के पास रहा अब क्या तुझे मुझको दे दिया।
दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
कहता था जो दिल मेरा तूने कह दिया।
प्यार के बस में हो गया ये मेरा जिया।
दिया दिया दे दिया, दिल तुझको दिया।
ओ प्रिया प्रिया ओ प्रिया, तू मेरी प्रिया।
रूपा, आज बहुत खुश दिखाई दे रही है। और ये जलेबी किसके लिए ले जा रही है?
आजाद के लिए।
हाँ
पता है उसने कल मुझसे शादी की बात की।
सच? तो फिर शादी कब है?
यही तो पूछने जा रही हूँ उससे।
हाँ।
तू एक काम कर, मेरी दुकान पे बैठ, मैं अभी आई।
अच्छा।
आजाद।
अरे रूपा तुम आओ बैठो, इसे मिलो, ये शालू है।
नमस्ते।
हेलो।
तेरे को मैंने बोला था ना कि मैं शादी करना चाहता हूँ, यही वो लड़की। शालू, रूपा मेरे बचपन की साथी है, हम दोनों साथ ही खेलते खेलते बड़े हुए हैं। आज मैं जो इंस्पेक्टर बना हूं ना, इसी की वजह से। हमेशा अलग अलग अर्जियों पर मेरे दस्तखत कराती रहती थी।
अच्छा, फिर तो मुझे इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए।
रूपा, लड़की अच्छी लगी ना? अरे हूँ क्या कर रही है, अच्छी नहीं लगी तो साफ साफ बोल दे, मैं शादी का प्रोग्राम कैंसिल कर दूंगा।
नहीं नहीं आजाद, लड़की बहुत अच्छी है। और फिर क्या तुम्हारी पसंद कभी गलत हो सकती है? ये लो, इस खुशी के मौके पर मुंह मीठा कर लो।
Thank you.
अब मैं चलती हूँ।
रूपा, चाय तो पीकर जा।
नहीं, दुकान पर कोई नहीं है।
अरे रूपा, क्या हुआ? तू रो क्यों रही है?
आजाद मुझसे नहीं, किसी और से शादी करना चाहता है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मैं अभी जाके पूछती हूँ उससे।
नहीं नहीं पुष्पा, आजाद को ये कभी नहीं पता चलना चाहिए कि मैं उसे चाहती थी। मैं उसका प्यार तो नहीं पा सकी, अब मैं उसकी दोस्ती नहीं खोना चाहती। वो खुश रहे, बस उसी में मेरी खुशी है।
आजाद भैया, आजाद भैया,
क्या बात है?
भैया वो अपना चंदू है ना, उसको उसके मालिक ने नौकरी से निकाल दिया है। बेचारे के पास काम ही नहीं है, घर में बैठा है, रो रहा है बेचारा।
हाँ भैया, वो कोई छोटा मोटा धंधा करना चाहता है, आप ही कोई रास्ता निकालिए ना।
चलो चलो मेरे साथ।
अरे ओ सर,
एक काम करो।
जी साहब।
एक कागज पर लिखो, इंस्पेक्टर साहब हमारी साइकिलें जो चोरी हुई थी वो हमें वापस मिल गई हैं। उस कागज पर इन बच्चों के दस्तखत ले लो और ये सारी साइकिलें इन्हें दे दो।
क्या सर, इन साइकिलों के मालिक ये बच्चे हैं?
ये मेरे बच्चे हैं, जैसा मैं कहता हूं वैसा करो।
अब क्या बे, कहाँ जा रहा है? चल।
देखा, ले गए सारी साइकिलें ले गए ना। अरे यहाँ हवलदार की नौकरी करने से तो अच्छा किसी मदारी के पास बंदर बनकर रहता। हाँ, हाँ, जीप भी गई। साहब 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 गजब हो गया, साहब गजब हो गया। वो बच्चे साइकिलों के साथ साथ बाहर खड़ी हमारी पुलिस की जीप भी उड़ा के ले गए।
अरे तो फिर इतना चिल्ला क्यों रहे हो?
हाँ?
एक काम करो, रिपोर्ट लिखो कि पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ी हुई फला रंग की फला नंबर की पुलिस की जीप फला तारीख को चोरी हो गई, हम एक्शन लेंगे।
हाँ? रिपोर्ट
मेरी प्यारी प्यारी बहन, मैं तुझे कहीं नहीं जाने दूंगा, तेरा पूरा ख्याल रखूंगा।
हाँ? अरे खोटे, ए खोटे, खोटे खोटे क्या हो गया? ये इस तरह वैन से लिपट कर क्यों रो रहा है?
अरे यार खरे, तू तो जानता है ये वैन हमारी कितनी पुरानी साथी है। अगर कहीं जीप की तरह ये भी गायब हो गई तो सरकार हमको दूसरी वैन तो देगी नहीं, फिर हम दोनों को हर जगह पैदल ही जाना पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक कह रहा है खोटे। अरे इतने सालों से साइकिलें यहाँ यतीमों की तरह पड़ी थी, मगर हम में से किसी को ये आइडिया तक नहीं आया कि कम से कम उनकी हवाई निकाल दें। मगर हमारे साहब ने उन साइकिलों का क्या रास्ता निकाला है, वाह। और एक बात गौर से सुन।
क्या?
आज के बाद ड्यूटी के समय जब हम लोग सोते हैं ना, तो उस समय कम से कम हमारे हाथ पांव की उंगलियां हिलती रहनी चाहिए।
क्यों?
ताकि साहब समझे कि हम लोग जाग रहे हैं।
हाँ।
वरना एक दिन हम लोगों की वर्दी तक उतार कर बस्ती वालों को दान कर देगा वो बस्ती का बादशाह।
जसवंत, जब गर्ग साहब को पता चलेगा कि हम 8 करोड़ नकली नोट के बदले 4 करोड़ असली नोट लाने में कामयाब हो गए तो बहुत खुश होंगे। खामखा लोग आजाद आजाद कह के हमें डराते हैं। अरे क्या बिगाड़ लिया आजाद ने हमारा? हाँ?
कौन है वो कमीना इंस्पेक्टर?
आजाद।
तुम यहाँ क्यों आए हो?
तुम्हें सरकारी मेहमान बनाने आया हूं।
जानते हो तुम किससे बात कर रहे हो?
हाँ जानता हूं। मैं एक ऐसे आदमी से बात कर रहा हूं जो भेड़ की खाल में एक भेड़िया है, जो एक बहुत बड़ा गुनहगार है। चलो मेरे साथ।
आज तुमने बहुत बड़ी हरकत की है इंस्पेक्टर। आज तक गर्ग के गिरेबान पर किसी ने हाथ नहीं डाला
और आज तक मेरे हाथों से किसी मुजरिम का गिरबान नहीं बचा।
कानून की हद शायद तुम नहीं जानते इंस्पेक्टर। बिना किसी सबूत के किसी इज्जतदार आदमी के गिरेबान पर हाथ डालने के जुर्म में तुम्हारी ये वर्दी भी उतर सकती है।
<laughs> मैं कानून की हद भी जानता हूं और उसका इस्तेमाल भी। शायद तुम ये नहीं जानते कि इस वक्त तुम्हारे कई आदमी मेरे लॉकअप में हैं, जिन्हें रंगे हाथों मैंने पकड़ा है।
वो आदमी मेरे हैं और मेरे लिए काम करते हैं। ये साबित करना इतना आसान नहीं है इंस्पेक्टर।
अच्छा,
दिल तो बन जाए।
ये सब आजाद भैया ने भेजे। वो बोले जो लोग बेकार बैठे हैं वो धंधे पे लग जाएं। आइए गर्ग साहब आइए। अरे नेताजी आप लोग आए, मेरे क्लब में चार चांद लग गए।
ये सब आप ही की मेहरबानी है कि आज हम इस मुकाम पर पहुंचे हैं।
आजाद साहब, अपने कुछ दोस्तों से आपकी दोस्ती करवाना चाहता हूँ। ये है गर्ग, अरे इनको तो आप जानते ही हैं, और ये है मिश्रा जी।
राम राम।
इन्हें भी जानता हूं मैं, बहुत अच्छी तरह जानता हूं। इरावत मिश्रा साहब देश के लीडर, गरीबों के बहुत बड़े मसीहा हैं ये।
अरे अब पुरानी बातों को भूल जाओ आजाद बाबू, हमारे साथियों के साथी हो तो हमारे भी साथी हुए ना तुम।
नहीं नेताजी, मैं आपके साथियों का साथ इसलिए दे रहा हूं क्योंकि ये गरीबी हटाकर अमीर बनना चाहते हैं, लेकिन मैं आपका साथ इसलिए नहीं दूंगा क्योंकि आप गरीबों को हटाकर अमीर बनना चाहते हैं।
अरे नहीं आजाद, हमारे डरबा डिस्ट्रिक्ट में कहते हैं कि जहां ज्यादा फायदा हो वहां थोड़ा सा नुकसान हंस खेल के बर्दाश्त कर लेना चाहिए। अब तुमसे दोस्ती करना है तो गरीबों को हटाने का ख्याल दिल से निकालना पड़ेगा।
अरे मिस्टर आजाद, यूं समझो कि आज से वो बस्ती तुम्हारी है, सिर्फ तुम्हारी। अरे मिश्रा जी तो क्या, हम में से कोई भी उस बस्ती की तरफ नजर उठाकर नहीं देखेगा, ये मेरा वादा रहा। क्यों मिश्रा जी?
हाँ?
अरे हाथ लाओ यार। हाँ, ये हुई ना दोस्ती वाली बात।
कली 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 तू अनार कली, कली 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 तू अनार कली। हजार जाने मिले जो मुझको तुझ पर फिदा करूं, तेरे हुस्न का चर्चा गली गली, तेरे हुस्न का चर्चा गली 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 गली।
कली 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 मैं अनार कली, कली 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 मैं अनार कली। हजार जाने मिले मुझको तुझ पर फिदा करूं, तेरे प्यार का चर्चा गली गली, तेरे प्यार का चर्चा गली गली। गली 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 गली।
गली गली। तेरी अजंता जैसी जवानी, गंगा जल की तुझ में रवानी, ताजमहल की जिंदा कहानी, तेरे ही दम से दुनिया सुहानी।
जहान सारा छोड़ के मैं तो पास तेरे निकली, तेरे प्यार का चर्चा गली गली, तेरे प्यार का चर्चा गली गली।
कली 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 तू अनार कली, हजार जाने मिले जो मुझको तुझ पर फिदा करूं, तेरे हुस्न का चर्चा गली गली,
तेरे प्यार का चर्चा गली गली।
गली गली
गली गली।
ओ
चैन है जो तेरी बाहों में, होगा न जन्नत की राहों में। पल पल लब पर नाम है तेरा, खोई रहूं तेरे ख्वाबों में।
हजार सूरज मिले तो तेरे हुस्न की शम्मा जली, तेरे हुस्न का चर्चा गली गली, तेरे हुस्न का चर्चा गली गली। कली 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 तू अनार कली,
कली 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 मैं अनार कली।
हजार जाने मिले जो मुझको तुझ पर फिदा करूं, तेरे हुस्न का चर्चा गली गली,
तेरे प्यार का चर्चा गली गली,
गली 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 गली।
आजाद की मेहरबानी से हमारी बेटियों की शादी बहुत शान से हो गई। भगवान उसको सदा सुखी रखे।
चल अंदर साले, एरिया में गुंडागर्दी दिखाते हैं। एक तो चोरी, ऊपर से दादागिरी। एक टांगे टांगूंगा। बंद करो साला, बंद करो इसको, बंद करो। ए बुझाओ, तू मेरे को अंदर कर रहा है साले, तेरे को नौकरी पर रहना है कि नहीं? तू जानता नहीं मैं किसका आदमी हूँ, आजाद साहब का, समझे?
चुप साले, आजाद का आदमी है।
गुड मॉर्निंग हरी दादा।
Good morning.
आपके साहब कहाँ हैं? अभी तक ड्यूटी पर नहीं आए?
नहीं, गए होंगे किसी मुजरिम से हफ्ता वसूल करने।
क्या क्या कहा आपने?
मैं सच कह रहा हूँ, वो दिन दूर नहीं जब रिश्वतखोरी के इल्जाम में आजाद भी मुजरिमों की तरह जेल की सलाखों के पीछे होगा।
आपका मतलब मेरा आजाद रिश्वतखोर है?
रिश्वतखोर शब्द तो आजाद के लिए बहुत छोटा है बेटी। सच तो यह है कि वो पुलिस की वर्दी में एक गुंडा है। शायद ही इस शहर में कोई ऐसा मुजरिम होगा जिससे वो हफ्ता ना वसूल करता हो। अब तो किसी भी मुजरिम पर हाथ डालो तो वो एक ही धमकी देता है, जानते हो हम किसके आदमी हैं? आजाद साहब के। अब तो उनकी बेईमानी और रिश्वतखोरी इस हद तक बढ़ गई है कि कोई भी मुजरिम पुलिस स्टेशन में ही आके हम लोगों को मारे तो कोई ताज्जुब की बात नहीं होगी। देखो, मैंने तुम्हें बेटी की तरह समझा है, इसीलिए तुमसे कह रहा हूं, अगर हो सके तो उससे दूर रहो, वरना जिस कीचड़ में आजाद डूबा है उसके छींटों से तुम्हारी वर्दी भी बच नहीं पाएगी।
जिस खामोशी से आए हो आजाद, उसी खामोशी से वापस चले जाओ।
खामोशी से वापस चला जाऊं? क्या बात है शालू, तुम्हारा मूड क्यों खराब है?
हाथ मत लगाओ मुझे,
शालू,
छुओ मत। और इतना समझ लो, हम दोनों के बीच जो रिश्ता था वो टूट गया है आज से।
क्या कहा तुमने? रिश्ता टूट गया? क्यों? क्यों?
क्योंकि तुम पुलिस की वर्दी पहनने के बाद भी आज तक एक मुजरिम ही हो।
गर्ग, हीरावत और काटकर जैसे मुजरिमों के साथी हो, बेईमान हो, रिश्वतखोर हो।
हाँ हाँ, मैं बेईमान हूं, रिश्वतखोर हूं, और आज के जमाने में हर आदमी रिश्वत के दम पर ही जिंदा है। जो जितनी बड़ी कुर्सी पर बैठा है ना, उतना ही बड़ा बेईमान है।
होगा, मगर मेरा उनसे क्या रिश्ता? मैं तो सिर्फ तुम्हें जानती हूँ, सिर्फ तुम्हें। और तुम? आज तुम्हें एक फैसला करना होगा आजाद, तुम्हें शालू चाहिए या दौलत?
नफरत करता हूं मैं दौलत से और उन दौलत वालों से, मगर मेरी बस्ती वालों के लिए मुझे दौलत चाहिए। ये ईमानदारी और सच्चाई का भाषण देने से पहले जाओ जाकर देखो उन गरीबों की बस्तियों में जब भूख लगती तो उनके बच्चे किस तरह रोते हैं, जब अमीर लोग उनके झोपड़े जला देते हैं तो किस तरह बेसहारा हो जाते हैं, जब सरकार के ठेकेदार उन्हें घर से बेघर करते हैं तो किस तरह गिड़गिड़ाते हैं। जाओ जाकर देख रहा हूं।
उनके दुख दर्द गिनाने से तुम्हारा गुनाह करना जायज नहीं हो जाता।
अरे जायज नाजायज मैं नहीं जानता हूं, मैं तो सिर्फ इतना जानता हूं कि उन गरीबों की तकलीफें दूर करने के लिए मैं पुलिस में भर्ती हुआ हूं, और उसके बाद भी मैं उनके आंसू नहीं पहुंच सका ना तो मेरे लिए वर्दी का कोई मतलब नहीं।
और अगर तुम ये वर्दी पहनने के बाद भी गुनाह करते रहे तो मेरे लिए तुम्हारा कोई मतलब नहीं।
ठीक है, ठीक है शालू, तोड़ दो मुझे रिश्ता, छोड़ दो मुझे, लेकिन मैं तुम्हारे लिए, अरे तुम्हारे लिए क्या, मैं किसी के लिए भी उन गरीबों को नहीं छोड़ सकता।
क्यों बे खोटे, जो भी मिला मुंह में डाल लिया है?
मैं तो खाली चख के देखता हूँ।
चख देखता हूँ।
फूल रखा, फूल रख।
क्या बात है, क्या हो रहा है ये सब?
सर आज आपका आखिरी दिन है ना, तो
आखिरी दिन?
पूछो क्या बकवास कर रहा है? इनका आखिरी दिन नहीं, इनकी नौकरी का आखिरी दिन है।
वही।
अरे दादा, आज 30 साल की नौकरी के बाद आप रिटायर हो रहे हैं, इसलिए आजाद साहब ने कहा कि आपको पूरी इज्जत के साथ विदा करना चाहिए। बस इसीलिए टी पार्टी रखी है, छोटी सी।
अरे आप लोगों का प्यार इतना है, टी पार्टी की क्या जरूरत है?
चोर कहीं का।
ये मेरे मुन्ने के लिए था।
पूरे 10,000 रुपया है, रख लो, और अंदर जो हमारा आदमी है उसे छोड़ दो।
क्या तुम मुझे रिश्वत देने की कोशिश कर रहे हो? तुम्हारी ये हिम्मत?
इनको हमारी हिम्मत पे शक है, लगता है कुछ ना कुछ करिश्मा दिखाना पड़ेगा।
अरे नहीं भाई, अरे भाई क्यों खामखा पंगा ले रहे हो? अगर नहीं छोड़ना चाहते तो कोई बात नहीं, चाबी हमें दे दो, हम खुद छुड़ा लेते हैं। अरे दे दो ना भाई।
निकल जाओ यहां से, वरना तुम दोनों को भी अंदर कर दूंगा।
हमने सोचा था हम आसानी से अपने आदमी को लेकर चले जाएंगे, पर अब ऐसा लगता है तेरी जान लेनी पड़ेगी।
चीता, कैसे बात करते साहब से?
चाबी दे दो।
छोड़ो मेरा हाथ।
चाबी दो।
हरी दादा, हरी दादा, ये सब क्या हो गया? कैसे हो गया हरी दादा?
मुझे जिंदगी से रिटायरमेंट मिल गई सर।
ऐसा मत कहिए हरी दादा, ऐसा मत कहिए।
नहीं सर, मुझे खुशी है कि आखिरी सांस तक मैं अपना फर्ज ईमानदारी से निभा सका हूं। सर, सर, एक दिन के लिए, सिर्फ एक दिन के लिए इस वर्दी की इज्जत मानकर अगर आप सच्चे पुलिस ऑफिसर बन सके तो मेरी आत्मा को खुशी मिलेगी सर।
बंद कीजिए ईमानदारी और सच्चाई का भाषण, और इतना बताइए, क्या आपको अपनी बेटी की शादी के लिए इन रुपयों की जरूरत है कि नहीं? कुछ सोचा है आपने, किस तरह करवाएंगे शादी?
नहीं सोचा। हाँ, लेकिन इतना जरूर सोचा है कि मेरी बेटी की शादी बेईमानी और रिश्वत के रुपयों से नहीं होगी।
रुपया रुपया होता हरी काका, जब भूख लगती तो पेट ये नहीं पूछता कि रोटी बेईमानी की है या ईमानदारी।
पेट बेशक ना पूछता हो सर, लेकिन आत्मा जरूर पूछती है। विश्वास नहीं तो जाकर बताइए अपनी बस्ती के गरीबों को कि उनके घर के चूल्हे आपकी बेईमानी की आग से जलते हैं। वो लोग भी आपको माफ नहीं करेंगे।
जानते हो किसकी तरह बात करते हैं आप हरी काका? बिल्कुल मेरे बाबूजी की तरह। हेलो आजादिया,
ये तुम्हें अचानक क्या हो गया है? होश में तो हो तुम?
आज तक तो बेहोश ही था गर्ग, आज पहली बार होश में आया हूं। अब इतना याद रखना, तुम्हारा आजाद मर चुका है। अब इस पुलिस स्टेशन में इंस्पेक्टर आजाद ड्यूटी पर है।
24 घंटे के अंदर यह क्लब बंद हो जाना चाहिए था, क्यों नहीं हुआ? इसके सारे साथियों को राउंड अप करके ले आओ।
Yes sir. आजाद आजाद आजाद, कान पक गए मेरे नाम सुन सुनकर। वो हमारे अड्डे तोड़ रहा है, हमारे आदमियों को पकड़ रहा है, हमारे हर काम में रुकावट डाल रहा है, और तुम हाथ पर हाथ धरे बैठे हो। कैसे नेता हो तुम?
अरे हमारे डरबा डिस्ट्रिक्ट में सब हमारे जैसे ही नेता होते हैं, बहुत सोच समझ के काम करते हैं।
जब तक तुम सोचते रहोगे मिश्रा जी, वो हम सबको पूरी तरह बर्बाद कर डालेगा। उसके लिए सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या उसकी बदली करा दे, नहीं तो चाकू में तो एक्सपर्ट हूं ही मैं।
एक बात बताओ, तुम जब रात को सोते हो तो तकिए की जगह चाकू लगा के सोते हो क्या? जब देखो साला चाकू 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 से काम नहीं चलता है, इधर का चाकू भी कभी इस्तेमाल करना चाहिए। हाँ। बदली का क्या है, बदली तो हम की 2 ही मिनट में करा दें, मगर बदली से बदला तो पूरा नहीं होगा ना गुरु। हम चाहते हैं कि साले से कोई ऐसा बदला लें कि वो जिंदा तो रहे मगर मुर्दे की भांति रहे।
देखो, अगर तुम लोगों को अपने भैया से थोड़ा सा भी प्यार है तो खूब मेहनत से दिल लगा के पढ़ाई करना।
लेकिन आजाद भैया, ये अचानक हमको स्कूल में पढ़ाने का भूत कहाँ से घुस गया तुम्हारे भेजे में?
जब से तुम लोगों ने मेरे नाम से रिश्वत लेनी शुरू कर दी, तुम लोगों के बिगड़ने में भी मेरा ही हाथ था, और अब तुम लोगों को सुधारूंगा भी मैं। जाओ, तुम्हारे स्कूल का टाइम हो गया। जाओ,
अच्छा भैया, बाय।
Bye bye.
Bye.
ये तुम क्या कह रही हो रूपा? मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ। आजाद एकदम सुधर गया है। अब वो पहले वाला आजाद बिल्कुल नहीं रहा। भगवान ने उसे सही रास्ता दिखा दिया है, और अब जब वो सही रास्ते पर आ गया है तो फिर उसके साथ तुम्हारा झगड़ा भी खत्म हो जाना चाहिए। उसे तुम्हारी जरूरत है। प्यार करने वालों से उनका प्यार दूर हो जाए तो उनके दिल पर क्या गुजरती है ये मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। मैं आजाद को उदास नहीं देख सकती। मेरे लिए एक बार जाकर उसे मिल लो, सब शिकायतें अपने आप खत्म हो जाएंगी।
तुम अच्छी हो रूपा, बहुत अच्छी।
ये क्या मजाक है शालू?
क्यों? तुम जब चाहो मेरे पुलिस स्टेशन में आके उधम मचा सकते हो।
वो तब की बात थी, अब मुझे कोई ड्यूटी पर आकर डिस्टर्ब करे मुझे पसंद नहीं।
जियो मेरे आजाद जियो, तुम इतना बदल गए हो ये जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। अभी भी नाराज हो? माफ कर दो ना, माफ कर दो ना।
मेरे बिना कैसे कटी तूने जुदाई की रातें,
तकिए से मैं लिपटी कभी तस्वीर से की बातें।
ओ मेरे बिना कैसे कटी तूने जुदाई की रातें,
तकिए से मैं लिपटी कभी तस्वीर से की बातें।
अरे पास पास रहने को तेरे दिल में बड़ी बेताबी।
मैं तेरी चंचल चंचल तितली, तू मेरा फूल गुलाबी।
खुदा की तरह बस एक तू मेरी जिंदगी में रहेगी।
सिमटी रहे गुल से
खुदा की तरह बस एक तू मेरी जिंदगी में रहेगी। पास पास रहने को तेरे दिल में बड़ी बेताबी। तू मेरी चंचल चंचल तितली, मैं तेरा फूल गुलाबी। पास पास रहने को तेरे दिल में बड़ी बेताबी। तू मेरी चंचल चंचल तितली, मैं तेरा फूल गुलाबी।
मैं तेरी चंचल चंचल तितली, तू मेरा फूल गुलाबी।
मिस्टर आजाद, हम लोग एंटी करप्शन डिपार्टमेंट से आए हैं, आपके घर की तलाशी लेनी है।
शौक से लीजिए।
Thank you. Sanjay आओ।
आजाद भैया, इन रिश्वत के दुश्मनों को थोड़ी सी रिश्वत दे के भेज दे क्या?
रिश्वत देकर लोग नहीं सुधरोगे।
आजाद, ये सब लोग
कुछ नहीं, बस अपना फर्ज निभा रहे हैं।
ये रुपए आपके हैं मिस्टर आजाद?
नहीं तो?
तो फिर ये आपके घर में कैसे आ गए?
मैं सच कह रहा हूं, इसके बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम।
झूठ बोल रहे हैं आप। आपकी जानकारी के बिना ये आपके घर में कैसे आ सकते हैं?
इंस्पेक्टर, बहुत बहुत मुबारक हो। सुना है आजकल अचानक ईमानदार हो गए हो। कहीं ऐसा तो नहीं हमारी रिश्वत का माल कम पड़ रहा है?
जिन्हें रिश्वत का माल इतना खा लिया है, थोड़ा सा हाजमा खराब हो गया है।
हाजमा ठीक करने में तो एक्सपर्ट हूं ही मैं, प्यार से भी कर देता हूं, नहीं तो चाकू का तो एक्सपर्ट हूं ही मैं। तो आजकल दौलत वालों से टकराने का जुनून सवार हो गया तुम पर।
यह जुनून आज का नहीं, उस वक्त का है जब मैं अपनी मां की पेट में था।
तब तो तुम्हारी मां का अबॉर्शन करवा के उसकी कोख में ही तुम्हें दफन कर देना चाहिए था, लेकिन तुम बाहर आ गए। ठीक है, अब तो तुम्हारा कोई दूसरा इलाज ढूंढना पड़ेगा।
चुप क्यों हो गए आप? जवाब दीजिए।
सर, मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि ये मेरे दुश्मनों की चाल है, मैं निर्दोष हूं।
ये आप कोर्ट में चलकर साबित कीजिएगा। चलिए।
मैं जानता हूं शालू के आजाद बेकसूर है, लेकिन मैं उसकी कोई मदद नहीं कर सकता। I am sorry.
क्यों सर, क्यों मदद नहीं कर सकते आप? इसलिए कि गर्ग, हिरावत और काटकर ताकतवर लोग हैं।
हाँ, वो सिर्फ ताकतवर ही नहीं बल्कि बहुत ही जालिम, चालाक और मक्कार लोग हैं। तुम तो सिर्फ इतना जानती हो ना कि आजाद को फंसाया है उन लोगों ने, लेकिन मैं तो ये तक जानता हूं कि बचपन में उस गरीब को अनाथ भी उन्हीं लोगों ने बनाया था।
ये आप क्या कह रहे हैं सर?
यस, बहुत ही बेरहमी से आजाद के पिता को कत्ल करने के बाद उस खून के इल्जाम में आजाद की मां को सजा दिलवाने वाले भी यही लोग हैं। सुनो, आजाद से मिलने जा रही हो, जरूर मिलो, लेकिन इस राज को राजी रखना, वरना आजाद को हमेशा के लिए खो दोगी। तुम जानती हो वो कितना जज्बाती है। अपने मां बाप के कातिलों के बारे में जानकर वो खामोश नहीं रह पाएगा। उनका कत्ल करके खुद भी फांसी के तख्ते पर चढ़ जाएगा वो, समझी?
सारे सबूतों और गवाहों की रोशनी में ये अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुलजिम आजाद गुनहगार है, इसलिए अदालत मुजरिम को 1 साल की कैद।
जज साहब, आजाद को सजा मत दीजिए। उसके घर से जो रुपए मिले हैं वो उसके नहीं, मेरे हैं।
कौन हो तुम?
मेरा नाम रूपा है साहब।
अगर वो रुपए तुम्हारे हैं तो तुमने इनके घर में क्यों रखे?
मैं इसके घर में नौकरानी हूँ साहब। मेरे रुपए हिफाजत से रहे इसलिए मैंने इसको बिना बताए छुपा कर रख दिए थे।
क्या एक नौकरानी घर का काम करके इतने रुपए कमा सकती है?
मैं जलेबी भी बनाकर बेचती हूँ साहब।
अच्छा, तो तुमने जलेबी बेचकर इतने सारे रुपए कमाए?
नहीं।
तो फिर जवाब दो, बोलती क्यों नहीं? कहां से कमाए इतने रुपए?
राजू, पकड़ो उसे, पकड़ो उसे।
तुम सब घर जाओ और बस्ती छोड़कर कहीं नहीं जाना।
अरे रुक जा रे इंस्पेक्टर, खबरदार जो हमारे बिटवा को एक उंगली भी लगाया तो।
ए, उंगली नीचे कर।
साला बहुत चर्बी भर गया तेरे अंदर। हाँ? कहा है कि तुमको पहचानता नहीं है, हम डरबा डिस्ट्रिक्ट का हूं। अरे साला तेरे को वो चमक।
अबे तुम जब दिखाएगा जब दिखाएगा, मगर आजाद तुम्हारे बेटे का क्या हाल करेगा वो तुम अभी देखो।
क्या करेगा तू? अरे छोड़।
किस लिए मुझे सस्पेंड किया जा रहा सर? सिर्फ इसलिए कि मैंने एक ऐसे पागल कुत्ते को गिरफ्तार कर लिया जिसने एक मासूम लड़की की इज्जत लूटने की कोशिश की, उसे जान से मार डाला।
नहीं, इसलिए कि उस कुत्ते का बाप एक मंत्री है।
मुझे सस्पेंड होने का दुख नहीं है सर, दुख तो सिर्फ इस बात का है कि आपने मुझे आज सस्पेंड किया। आज जब पहली बार मेरा जमीर जागा है, पहली बार मैंने इस वर्दी की कीमत जानी है। अगर आपने मुझे कल सस्पेंड किया होता, जब मैं सरकार की दी हुई कुर्सी का नाजायज फायदा उठा रहा था, तो मुझे खुशी होती, मगर आपने मुझे आज, मुझे एक सच्चा और ईमानदार पुलिस अफसर बने हुए एक हफ्ता भी नहीं हुआ सर। मुझे चंद दिनों की मोहलत और दीजिए।
चंद दिनों में क्या कर लोगे तुम? पिछले 20 सालों से मैंने भी बहुत कुछ करना चाहा, लेकिन कुछ नहीं कर सका, क्योंकि जब भी कुछ करना चाहा ऊपर से ऑर्डर आ गया। हमें 5 मीटर की यह वर्दी पहनाकर 500 बंदिशों में बांध दिया जाता है। इसे पहनकर हम मंत्रियों और उनके चमचों की गुलामी और उनके तलवे चाटने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। Because we are absolutely helpless.
बहुत बहुत शुक्रिया सर, जो आपने मुझे इस गुलामी की नौकरी से आजाद कर दिया।
आजाद, अपना ख्याल रखना। बाहर जाते ही वो लोग अब तुम्हें खत्म भी करवा सकते हैं,
मेरे बाहर जाने का मकसद ही उन्हें खत्म कर देना सर।
और उन्हें खत्म करके जेल की सलाखें गिनोगे?
मैंने एक दो की गिनती ही जेल की सलाह के गिन गिन के सीखी थी।
जा रहे हो? जाओ, लेकिन जाने से पहले इतना बताते जाओ, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा?
तो क्या चाहती हो तुम? जिन कमीनों ने रूपा की इज्जत पर हाथ डाला, उसे बेमौत मार डाला, उन्हें माफ कर दूं? उन हरामजादों को छोड़ दूं जिनका कानून भी कुछ नहीं बिगाड़ सका?
नहीं आजाद, तुम जरूर लड़ो, उन कमीनों को सजा जरूर दो, लेकिन जाने से पहले मेरे गले में ये मंगलसूत्र पहनाकर मांग में सिंदूर भरते जाओ।
तुम होश में तो हो, तुम अच्छी तरह जानती हो जिन लोगों को मैं खत्म करने जा रहा हूं उसमें मुझे कुछ ही हो सकता है।
तुम्हें कुछ नहीं होगा, ये मंगलसूत्र तुम्हारी रक्षा करेगा। अगर मौत भी तुम्हारे नजदीक आ गई तभी तुम ये नहीं भूल पाओगे कि एक लड़की जिसे आज ही तुमने अपनी पत्नी बनाया है, घर में आंखें बिछाए तुम्हारे वापस आने की राह देख रही होगी। ये मेरा विश्वास है आजाद। और अगर मेरी किस्मत में तुम्हारा साथ है ही नहीं तो मैं किसी और की सुहागन कहलाने के बजाय तुम्हारी विधवा कहलाना ज्यादा पसंद करूंगी। पहना दो। आजाद।
बेटा देखो पीटर को क्या हुआ।
कौन लाया इसे?
फालतू टाइम बर्बाद मत कर, जल्दी से स्कूल पहुंच, वरना बाकी 3 बच्चों की लाश भी नहीं मिलेगी तुझे।
साहब, साहब कुछ मदद करो साहब, गरीब आदमी की कुछ तो मदद करो साहब, भगवान आपका भला करेगा साहब। साहब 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 भगवान आपका भला करेगा साहब।
चल हट यार।
बच्चे का मुंह देख के दे दो साहब, बच्चे का मुंह तो देख लो साहब।
मुझे मारने से कोई फायदा नहीं होगा। अगर 5 मिनट में तुम मुकेश मिल के कंपाउंड में नहीं पहुंचे तो समझो चौथा बच्चा भी खत्म।
नहीं नहीं, काट कर बच्चे को छोड़ दो। मैं तुम्हारा हाथ जोड़ता हूं, बच्चे को कुछ मत करना। बच्चे को छोड़ दो। छोड़ दो? हाँ, छोड़ दो। ये ले।
हरामजादे, हिंदुस्तान में पैसे की कीमत घट गई होगी, लेकिन पैसे वालों की कीमत कभी नहीं घटी। 1000 रुपए में हवलदार, 10,000 में इंस्पेक्टर, लाख रुपए में पूरा पुलिस स्टेशन खरीदने वाला सौदागर हूं मैं, और तू हमसे ही टकराता है। हट!
देखा, हमसे दुश्मनी मोल लेने का नतीजा देखा? सुअर, तुझको यहाँ तक लाने के लिए हमको 4 मासूम बच्चों को चिता पे लेटाना पड़ा है, देखा कि नहीं?
हरामजादों, एक बार छोड़कर देखो मुझे, किस तरह चिता जलाता हूं तुम लोगों की मैं।
नहीं, चिता तुम नहीं, हम जलाएंगे तुम्हारे इन बच्चों की।
हमारी अदालत में दुश्मनों को जल्दी से मारने वाली फांसी की सजा नहीं दी जाती, बल्कि उन्हें धीरे धीरे तड़पा तड़पा कर मारा जाता है। ऐसे।
अरे बस कर रे, कहीं साला ही ना मर जाए। एक काम कर, इसको ले जाके बस्ती में फेंकवा दो जहां का ये हीरो है। उनके सामने दम तोड़ेगा तो उनकी हिम्मत टूट जाएगी, वो लोग हमारे खिलाफ आवाज नहीं उठा सकेंगे। फेंकवा दो।
आजाद, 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 ये क्या हो गया आजाद? ये कैसे हो गया? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ आजाद को? हाँ? जल्दी से कोई टैक्सी लाओ, इन्हें अस्पताल ले जाएंगे। आजाद, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हें अपना मकसद पूरा करना है। हाँ आजाद, आज तक मैंने तुमसे ये बात छिपाए रखी, लेकिन आज मैं चुप नहीं रहूंगी। तुम्हारे पिता का खून हिरावत और गर्ग नहीं करवाया था। तुम्हारी निर्दोष मां पर कलंक लगाकर जेल की सलाखों के पीछे उन्हीं पापियों ने भिजवाया था। तुम्हारे हंसते खेलते परिवार को बर्बाद करने के जिम्मेदार भी वही अत्याचारी हैं। क्या तुम उन्हें माफ कर दोगे? अपने माँ बाप के कातिलों से बदला नहीं लोगे? आजाद उठो, मैं कहती हूँ उठो, उठो आजाद, उठो।
बस्ती वालों देखो, अगर इस गुंडे की बातों में आए कि तुम लोगों ने धींगा मस्ती किया तो फिर इतना याद रखना कि हम भी डरबा डिस्ट्रिक्ट का हूं। हम खुद ही नहीं जानते कि कल ही क्या हो जाएगा।
लेकिन हम जानते हैं कल क्या होगा। कल अखबार में तुम तीनों का फोटो छपा होगा, नीचे लिखा होगा अब जिंदा नहीं रहे।
आज तक गरीबों की बस्तियां हमेशा अमीर जलाते आए हैं, लेकिन आज हम अपनी बस्ती खुद जलाएंगे ताकि इन जैसे कमीने उसमें जलकर राख हो जाए। जाओ लाओ तेल और छिड़क दो अपने अपने झोपड़ों पर। चलो।
नहीं आजाद बाबू, हमको माफ कर दो, हमको माफ कर दो भाई,
हमको माफ कर दो आजाद, हम ऐसा कभी नहीं करेंगे। मैं हाथ जोड़ता हूँ, मैं तेरे पांव पड़ता हूँ, हमें जाने दे, हमें छोड़ दे आजाद।
ताकि तुम लोग फिर किसी यूनियन लीडर का खून करवा के उसके खून के इल्जाम में उसकी पत्नी को जेल भिजवा सको। मैं नहीं चाहता अब मेरी तरह फिर कोई जेल के सलाखों के पीछे जन्म ले।
तुम?
हाँ, बिल्कुल ठीक पहचाना। मैं वही यूनियन लीडर सत्य प्रकाश और उसकी निर्दोष पत्नी राजलक्ष्मी का बेटा आजाद हूं, जो आज इन सारे गरीबों को तुम जालिमों के जुल्म से आजाद करवाएगा।
अचानक ये आग कैसे लग गई?
इससे पहले भी एक बार हमारे बस्ती में आग लग गई थी साहब। उस वक्त हमारे नेताजी ने कहा था,
ये दुर्घटना का कौन जिम्मेदार नहीं है, ये ट्रांसफार्मर है। इसके अंदर शॉर्ट सर्किट हुआ, उसमें से चिंगारी निकला और चिंगारी उड़ के झोपड़ा में गया।
बस साहब, इस बार भी ऐसा ही हो गया।
सच कह रहे हो तुम लोग?
बिल्कुल सच कह रहे साहब, इसमें चिंगारी निकलते खुद मैंने अपनी आंखों से देखा। बस उसी चिंगारी सारे झोपड़े जल गए साहब।
ओ,
झोपड़े जल गए इसका हमें दुख नहीं, वो तो फिर बन जाएंगे। लेकिन हम गरीबों के देवता, जिनको हम जान से ज्यादा चाहते थे, हमारे नेता इसमें जलकर राख हो गए, इसका हमें दुख है।
ये नहीं कि उन तीनों की मौत का कारण ये ट्रांसफार्मर ही है?
हाँ साहब, हमारे मरे हुए नेता की सौगंध खाकर कहते हैं ये ट्रांसफार्मर ही कारण है साहब।
Well done mister Azad, well done.
आजाद आया रे, खुशियां लाया रे, उतरा उतरा चेहरा फिर से चमकाऊंगा, सारे जहां की खुशियां मैं तो लूट के लाऊंगा। आजाद आया रे, खुशियां लाया रे।
कहने को है झोपड़पट्टी, महलों से भी ये तो अच्छी। चांदी से भी बढ़ के लगे दिल को मेरे इसकी मिट्टी, इस मिट्टी ने प्यार दिया, इसने अपनाया रे, आजाद आया रे, खुशियां लाया रे।